नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा Chartanalysis चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से Technical Analysis के नाम पे आपको ठगा जा रहा है, आपको बेवकूफ बनाया जा रहा है, ऐसे ऐसे टूल्स आपको सिखाए जा रहे हैं जो टूल्स एक छठी क्लास का बच्चा भी सीख सकता है। दोस्तों मुझे नहीं पता ये मेरी वीडियो कितने लोगों तक पहुंचेगी, बट ये वीडियो जो भी देखेगा दोस्तों उसकी आंखें फटी की फटी रह जाएगी, क्योंकि आजकल Technical Analysis के नाम पे ऐसी ऐसी चीजें सिखाई जा रही हैं, इतनी बेसिक चीजें सिखाई जा रही हैं कि वो बेसिक चीजें आप किसी बुक में भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो पूरी तरीके से एजुकेशनल है। इस वीडियो में मैं आपको Technical Analysis आज की वीडियो में सिखाऊंगा भी, उसकी रियलिटी बताऊंगा, Technical Analysis होता क्या है, किस तरीके से काम करता है और बाहर आपको क्या-क्या सिखाया जा रहा है। मेरा वीडियो बनाने का दोस्तों मकसद ये है, दोस्तों आपको पता ही है कि स्लो डाउन है लॉकडाउन की वजह से, और इस कोरोना वायरस पेंडेमिक में लोगों के पास पैसे भी नहीं हैं। अब कई लोग जो जॉब करते थे, बिजनेस करते थे, कई लोगों के बिजनेस ठप हैं, कई लोग जॉब छोड़ के घर बैठे हुए हैं, तो वो ये सोचते हैं कि घर बैठे बैठे चलो कुछ ना कुछ कमाई कर ली जाए। और वो क्या करते हैं, वो स्टॉक मार्केट सीखते हैं, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या ट्रेडिंग करके वो पैसा कमाना चाहते हैं। वो क्या करते हैं, वो Technical Analysis सीखते हैं और Technical Analysis सीखने के लिए यूट्यूब का वो सहारा लेते हैं, क्योंकि यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस हैं, डेली वीडियोस बनती हैं, तो वो वीडियोस देखते हैं और उस वीडियो के तहत वो Technical Analysis सीखते हैं। और कई लोग तो क्या है, कोर्सेज भी खरीदते हैं। अब कोर्सेज खरीदना गलत बात नहीं है, बट दोस्तों ये चीज़ होती है कि कोर्सेज में आप क्या ले रहे हैं, सामने वाला आपको क्या सिखा रहा है, कहीं वो आपको बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा, कहीं वो ऐसी बेसिक बेसिक चीज़ें तो नहीं सिखा रहा आपको जो मार्केट में बिल्कुल भी काम नहीं करती। तो ये टूल्स जो हैं दोस्तों, ये मैं आज की वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा। जब भी कोई मैं आगे वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले वो वीडियो आप तक पहुंचेगी। तो दोस्तों यहां पे मैं आपको पहले एक चीज बताना चाहता हूं कि Technical Analysis क्या होता है। Technical Analysis में बेसिकली हम क्या करते हैं, प्राइस की स्टडी करते हैं, भाव की स्टडी करते हैं। गुजराती में कहावत है ना, भाव भगवान छे, तो एक टेक्निकल एनालिस्ट के लिए भाव ही भगवान है। अब Technical Analysis में प्राइस एक्शन की स्टडी तो करते हैं, बट वो स्टडी कहाँ पे करते हैं, हम चार्ट पे करते हैं। जैसे कि आप मेरे पीछे चार्ट देख रहे हैं, ये चार्ट जो है वो निफ्टी का दोस्तों चार्ट है, और निफ्टी के चार्ट में आप देख रहे हैं कि ये एक प्राइस है। अब प्राइस को कन्वर्ट कर दिया गया है इसमें कैंडलस्टिक में। तो दोस्तों जब हम प्राइस की स्टडी करते हैं तो प्राइस की स्टडी हम चार्ट पे करते हैं, चाहे वो लाइन चार्ट में करें, चाहे बार चार्ट में करें, चाहे कैंडलस्टिक चार्ट में करें। हमने यहाँ पे कैंडलस्टिक चार्ट लिया और कैंडलस्टिक चार्ट में आप ये कैंडल्स देख रहे हैं, ये कैंडल्स देख रहे हैं। ये बेसिकली कैंडल्स क्या होती है, जब भी भाव में कोई चेंजेस आते हैं वो कैंडलस्टिक में रिफ्लेक्ट होते हैं। जब भाव बढ़ता है तो बुलिश कैंडल बनती है, जब भाव गिरता है तो बेरिश कैंडल बनती है। अब ये जो कैंडल्स बनती हैं, जैसे कि कई लोग कहते हैं जी हरी कैंडल बन गई, कई लोग कहते हैं लाल कैंडल बन गई, कई लोग कहते हैं जी बुलिश कैंडल बन गई, कई लोग कहते हैं बेरिश कैंडल बन गई। बट इन कैंडल्स के पीछे दोस्तों एक साइकोलॉजी होती है जो मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं। डिटेल्ड वीडियो है दोस्तों, काफ़ी चीज़ें आपको समझ में आने वाली हैं। इस वीडियो के माध्यम से आप Technical Analysis को बहुत अच्छी तरीके से जानेंगे। तो ये जो कैंडल्स हैं दोस्तों, बेसिकली क्या करते हैं, ये प्राइस एक्शन को कहीं ना कहीं आप रिलेट करते हैं। अब आप देखते हैं, कई लोगों ने सुना होगा प्राइस एक्शन, प्राइस एक्शन। अब प्राइस एक्शन के नाम पे आपको इंडिकेटर सिखाया जाता है, उसके बारे में भी दोस्तों आगे आएंगे, उसके बारे में भी आगे बताएंगे आपको। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ये कैंडल्स होती हैं, जब भी प्राइस इंक्रीज होता है तो ये कैंडल दोस्तों बुलिश बनती है, जब भी प्राइस नीचे जाता है तो ये कैंडल बेरिश बनते हैं। तो चलो दोस्तों, मैं अब आपको बोर्ड पे ही समझा देता हूं कि किस तरीके की कैंडल होती है और किस तरीके से कैंडल्स काम करती है। तो दोस्तों मैं ग्रीन बोर्ड पे ही लेके जाता हूं, ग्रीन बोर्ड पे ही हम समझेंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूं कैंडल स्टिक। पहले मैं आपको कैंडल स्टिक समझाता हूं। तो कैंडल स्टिक बेसिकली होता क्या है, जैसे कि आप कहीं भी, भी वर्कशॉप करते हैं, कहीं भी, भी सेमिनार करते हैं, तो वो आपको दो तरीके की कैंडल ही बताते हैं, एक बुलिश कैंडल और एक बेरिश कैंडल। बट दोस्तों इसको मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको समझाऊंगा, क्योंकि अगर ज़्यादा क्योंकि ज़्यादा ब्रीफ करूंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी बन जाएगी दोस्तों। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दो कैंडल लेते हैं, बुलिश कैंडल और एक बेरिश कैंडल। तो यहाँ पे ये हो गई बुलिश कैंडल, ठीक है, ये बुलिश कैंडल हो गई। और दूसरी कैंडल मैं लेता हूँ, ये हो गई मेरे पास बेरिश कैंडल। यहाँ पे देखते हैं, अब एक बुलिश कैंडल और बेरिश कैंडल होती क्या है, पहले इसको हम समझेंगे। देखें कि बुलिश कैंडल की जो क्लोजिंग है वो ओपनिंग से हमेशा हायर होती है और बेरिश कैंडल की जो क्लोजिंग है वो ओपनिंग प्राइस से हमेशा लोअर होती है। क्लोजिंग दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आप ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे ओपनिंग हुई है बुलिश कैंडल में 210 पे, क्लोजिंग हुई है 215 पे, और बेरिश कैंडल में देखते हैं कि ओपनिंग हुई है 300 पे और क्लोजिंग हुई है 290 पे। तो हम देखेंगे कि जो क्लोजिंग है वो ओपनिंग से लोअर है और बुलिश कैंडल में जो क्लोजिंग है ओपनिंग से हायर है। तो ये कैंडल बुलिश होगी और ये कैंडल बेरिश हो गई। तो दोस्तों हम बुलिश कैंडल और बेरिश कैंडल को किस तरीके से कंफर्म करते हैं, जब कोई क्लोजिंग ओपनिंग से हायर होती है तो वो बुलिश कैंडल होती है, और जब क्लोजिंग ओपनिंग से लोअर होती है तो वो बेरिश कैंडल होती है। इनको हम बोलते हैं दोस्तों बॉडी। ये हो गई बॉडी। बॉडी हमेशा ओपनिंग और क्लोजिंग से मिलकर बनती है, और ऊपर वाले को बोलेंगे शेडो। इसको हम शेडो भी बोलते हैं, टेल भी बोलते हैं और विक भी बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि कैंडल्स क्या होती है। तो जल्दी से मैं इसके चार्ट पे जाता हूँ, चार्ट पे ही आपको समझाता हूँ कि बेसिकली कैंडल्स किस तरीके से दिखती हैं, किस तरीके से काम करती हैं। तो यहाँ तो मैं जाता हूँ और यहाँ पे ही हम समझेंगे इसे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये बुलिश कैंडल है, यहाँ पे देखेंगे ये बुलिश कैंडल है, और बुलिश कैंडल की जो ओपनिंग है, इसकी ओपनिंग यहाँ पे दिखा रहा है 9400 की इसकी ओपनिंग है और इसकी क्लोजिंग है 9536 की, यानी कि क्लोजिंग जो है वो ओपनिंग से हायर है। इस वजह से ये कैंडल क्या हो गई, बुलिश कैंडल हो गई। दूसरे केस में दोस्तों हम समझेंगे ये एक बेरिश कैंडल है, और बेरिश कैंडल में तो यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ, बेरिश कैंडल में ओपनिंग जो है वो नाइन फाइव टू वन की है और क्लोजिंग जो है वो नाइन थ्री ज़ीरो फाइव की है। तो यानी कि क्लोजिंग जो है ओपनिंग से लोअर है। तो ये कैंडल क्या बेरिश कैंडल हो गई। इसको दोस्तों आप बिल्कुल ध्यान से समझेगा। अब इन्हीं चीजों को समझाने के लोग आपसे पैसे ले लेते हैं, इतनी ईजी है, कोई भी समझ सकता है। और कई लोग ये बोलते हैं कि ये जो बुलिश कैंडल बन जाती है ना तो वहां पे बाय कर लीजिए, बेरिश कैंडल बन जाता है तो वहां पे सेल कर लीजिए। ऐसा नहीं है। इसमें भी दोस्तों अलग अलग तरीके की कैंडल बनती है। जैसे कॉमन कैंडल होगी, जैसे मैंने आपको बताया था मोरूबोजो हो गई, डोजी कैंडल हो गई, morning star, evening star, dark cloud cover, bullish engulfing, bearish engulfing, bullish harami, bearish harami, hammer, shooting star, hanging man, inverted hammer, tweezer top, tweezer bottom. ये बहुत सारी तरीके की कैंडल्स होती हैं। इसमें बहुत सारे तरीके के लॉजिक होते हैं जो लोग आपको नहीं सिखाते और सिर्फ आपको बुलिश और बेरिश कैंडल सिखा के आपको बोलते हैं कि भैया आप अब एनालिस्ट बन गए, बुलिश कैंडल बनेगी तो खरीद लेना, बेरिश कैंडल बनेगी तो बेच देना। ऐसा नहीं है दोस्तों। इसमें बहुत सारे लॉजिक, बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं। इसकी स्टडी अगर आप करेंगे तो कम से कम आपको इसकी स्टडी करने में ही एक महीना लग जाएगा, तब आपको डिटेल में कैंडलस्टिक के बारे में नॉलेज मिलेगी। अब दूसरे तरीके से कैसे ठगा जा रहा है उसके बारे में बात करूंगा। अब सबसे बड़ा ठगने का जो तरीका है Technical Analysis में वो है दोस्तों इंडिकेटर। इंडिकेटर छत्तीस हजार तरीके के इंडिकेटर हैं, बहुत सारे इंडिकेटर हैं, डेली इंडिकेटर बन रहे हैं, हर कोई अपने नाम पे भी इंडिकेटर बना देता है, बहुत ईजी है। तो सबसे ज़्यादा जो फेमस इंडिकेटर है वो आपको पता ही है, मूविंग एवरेज। दूसरा R S I, M A C D को भी लोग लेते हैं, बट एम ए सी डी काम दूसरे तरीके से करता है। स्टॉकिस्टिक, इसके साथ साथ विलियम परसेंटेज आर, इसके साथ साथ बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं जो लोग आपको सिखाते हैं। और ये इंडिकेटर इतने ईजी होते हैं ना दोस्तों कि एक छोटा बच्चा भी इसको बहुत आसान तरीके से समझ सकता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इंडिकेटर के नाम पे आपको कैसे ठगा जाता है। यहाँ पे मैंने आपको कैंडलस्टिक के बारे में थोड़ी सी नॉलेज दी, अब मैं आपको इंडिकेटर सिखाता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, जो सबसे फेमस इंडिकेटर है जो मार्केट में चल रहा है, जिसको सिखाने के आपसे चार पाँच आठ दस हज़ार तीस हज़ार पैंतीस हज़ार रुपये ले लेते हैं, वो है R S I. R S I सिखाते हैं आपको। बट आर एस आई से पहले मैं सोचता हूँ कि मैं मूविंग एवरेज सिखा देता हूँ, क्योंकि मूविंग एवरेज भी कई लोग यूज़ करते हैं, आर एस आई उसके बाद में समझाते हैं। तो मैंने क्या करा, एक चार्ट उठा लिया और चार्ट पे मैंने क्या करा, यहाँ पे मूविंग एवरेज लगा दिया। तो मूविंग एवरेज लगाने के लिए क्या होता है, हम नॉर्मल इंडिकेटर पे जाते हैं। जैसे कि मैं एम टी फोर सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ तो मैं आपको एम टी फोर सॉफ्टवेयर में ही समझा देता हूँ कि यहाँ पे जाते हैं और ये मूविंग एवरेज है। अब देखो बहुत सारी तरीके के मूविंग एवरेज लग जाते हैं, कोई दस दिन की यूज़ कर रहा है, कोई बीस दिन की यूज़ कर रहा है, कोई तीस दिन की यूज़ कर रहा है, कोई पचास दिन की यूज़ कर रहा है। बेसिकली मूविंग एवरेज क्या होती है, वो बेसिकली क्लोजिंग की एवरेज होती है। जितनी दिन की आप मूविंग एवरेज लेंगे उतनी दिन की क्लोजिंग की एवरेज हो जाती है। चलो ये भी मैं आपको पहले डिटेल में समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे मैं इसको रफ कर देता हूँ और यहीं पे आपको समझाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज क्या होती है मैं आपको समझाता हूँ। मूविंग एवरेज, ठीक है। अब क्या होता है कि ये प्राइस चल रहा है, मैं यहाँ पे इसको ड्रॉ कर देता हूँ इस तरीके से, ये प्राइस चल रहा है ऐसे ऐसे, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे ये प्राइस है, ये प्राइस चल रहा है। अब इस प्राइस में दोस्तों क्या होता है कि यहाँ पे हमने मूविंग एवरेज ले ली और हमने टेन डेज की मूविंग एवरेज लीजिए टेन डेज की मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज क्या होता है? मूव करती एवरेज, मूव करती हुई एवरेज, यानी कि अगर हम देखते हैं हम दस दिन की मूविंग एवरेज लेते हैं तो हम क्या करते हैं, अगर हम बात करेंगे प्रीवियस जो टेन डेज है, जो ट्रेडिंग डेज है, यानी कि अगर हम देखते हैं कि आज जो तारीख है, अगर आज छह तारीख है तो हम दस दिन पहले ले लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने टेन डेज लिए, हमने जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हमने छब्बीस तारीख से लिया, twenty six, twenty seventh, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, one, two, three, four, five, six, इस तरीके से हमने लिया और हमने देखा कि एक दिन यहाँ पे 300 पे क्लोज हुआ, अगले दिन 290 पे क्लोज हुआ, उससे अगले दिन 290 पे क्लोज हुआ, इसके बाद दोस्तों क्लोज हुआ 287 पे। इस तरीके से क्या हुआ, यहाँ पे क्लोजिंग हो रही है। अब इन सबकी क्लोजिंग को हमने लिया और उसको डिवाइड कर दिया दोस्तों हमने 10 से। आप समझ रहे हैं दोस्तों क्या कहना चाह रहा हूं मैं, यानी कि हमने अगर 10 दिन की मूविंग एवरेज उठाई तो हमने क्या करा, प्रीवियस 10 डेज की क्लोजिंग की एवरेज कर दी, उसको डिवाइड कर दिया 10 डेज से, तो वो क्लोजिंग आपको मिल गई। अब यहाँ पे आपको कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, आपको सिर्फ और सिर्फ अपने सॉफ्टवेयर पे जाना है, वहाँ पे आपको 10 डेज लिखना है, वो खुद ही कैलकुलेट करके आपको दे देगा। तो ये तो एक हो गया बेसिक तरीका। अब दूसरा तरीका दोस्तों इसका क्या है कि जो ट्रेडिंग का होता है वो ये होता है कि यहाँ पे मान लो ये प्राइस चल रहा है, अब प्राइस चल रहा है तो क्या हुआ, प्राइस के साथ साथ उन्होंने 10 दिन की या 20 दिन की मूविंग एवरेज लगा दी इस तरीके से, ऐसे, ठीक है। ये क्योंकि ये मूविंग एवरेज होती है ना, प्राइस के साथ साथ चलती है। बोला जाता है कि जब भी प्राइस मूविंग एवरेज को ऊपर से नीचे की तरफ ब्रेक करेगा तो आप सेल करेंगे, जब भी प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ क्रॉस करेगा तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, बाय करेंगे, यहाँ पे सेल करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, बाय कर लेंगे। अब क्या होता है, अब कई लोग 10 दिन की लगाते हैं तो उसके साथ साथ 20 दिन की मूविंग एवरेज भी लगा देते हैं, कोई 30 दिन की भी लगा देता है, कोई 200 दिन की भी लगा देता है। तो इतनी सारी मूविंग एवरेज यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे मूविंग एवरेज बहुत सारी तरीके की देखने को मिलेगी। तो आपका जो चार्ट होता है ना वो बहुत ज्यादा मैसअप हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जैसे कि यहाँ पे समझाता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने क्या करा, 20 डेज की मूविंग एवरेज ली और यहाँ पे मैंने इसको कलर चेंज कर दिया, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ये क्या हो गया, 20 दिन की मूविंग एवरेज हो गई और मैंने क्या करा, इसे अवर्ली चार्ट पे लगा दिया। अब यहाँ पे देख रहे हैं, इस एरिया को देख रहे हैं, यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि जब भी प्राइस मूविंग एवरेज को ब्रेक करेगा तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, अपनी पोजीशन बाय में बनाते हैं। जब भी इसको ब्रेक करता है तो आप सेल में बनाते हैं, जब भी इसके ऊपर जाता है तो आप बाय करते हैं, जब भी इसके नीचे जाता है तो सेल करते हैं, जब भी इसके ऊपर जाता है तो बाय करते हैं और इसके नीचे जाएगा तो आप अपनी पोजीशन क्या करेंगे, सेल में बनाएंगे। तो ये चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं कि, कि जब भी प्राइस ब्रेकआउट देगा या फिर क्रॉसओवर करेगा तो आप बाइंग सेलिंग बाइंग सेलिंग कर सकते हैं। पर दोस्तों ये इतनी आसान चीज़ें होती हैं कि कोई भी इसको आसानी से सीख सकता है। बट दोस्तों आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आपको वही चीज़ सिखाई जाती है जो आप आसानी से सीख सके।
तो यहाँ पे मैंने एक चार्ट लिया और चार्ट पे हम देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे मूविंग एवरेज ली। जैसे आप ये एरिया देख रहे हैं तो इस एरिया में भी दोस्तों अगर आप समझेंगे कि ये क्या कंसोलिडेशन एरिया, और इस कंसोलिडेशन एरिया में क्या हो रहा है कि बार बार प्राइस इसको ब्रेक कर रहा है, बार बार इसको ब्रेक कर रहा है, ब्रेक कर रहा है, क्रॉस कर रहा है, ऊपर की तरफ ब्रेक कर रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है और नीचे की तरफ जा रहा है। इस सब एरिया में अगर आप मूविंग एवरेज लगा के काम करेंगे तो आपको बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। बट आपको एक चीज बता देना चाहता हूं दोस्तों कि ये जो ये जो मूविंग एवरेज होता है या फिर इंडिकेटर होते हैं, वन साइडेड मार्केट में ज्यादा काम करते हैं, कंसोलिडेशन मार्केट में काम नहीं करते। बट ये आपको कोई नहीं बताएगा, इसलिए नहीं बताएगा क्योंकि मार्केट में 90% कंसोलिडेशन होता है और वन साइडेड ही मार्केट जो चलता है वो कुछ 10% के आसपास होता है। जैसे अभी आप देख रहे हैं कि वन साइडेड चल रहा है, बट ज़्यादातर केसेस में क्या होता है, मार्केट कंसोलिडेट होता है, तो उस जगह पे इंडिकेटर काम नहीं करते। तो ये चीज़ें दोस्तों आपको सिखाई जा रही हैं जो मैंने आपको चीज़ें फ्री में बता दी हैं, बट अगर मैं आपको बताऊं तो ये इतना अच्छा काम नहीं करता। और दूसरा इंडिकेटर जो आपको सिखाया जाता है वो है आरएसआई। तो मैं फटाफट क्या करता हूँ, आरएसआई लगा देता हूँ, क्योंकि कई लोग हैं जो आरएसआई सीखना चाहते हैं, कई लोग आरएसआई सीखने के पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये या दस दस बीस बीस हज़ार रुपये दे देते हैं लोगों को। तो आरएसआई बड़ा ईजी है दोस्तों, मैं आपको समझाता हूँ। आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे आरएसआई। जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे आरएसआई सर्च करता हूँ, ये आ गया रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। इसकी फुल फॉर्म होती है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं ये आरएसआई है। ये क्या है दोस्तों, ये 70 की लाइन है, ये 30 की लाइन है। मैं लिख देता हूँ 70, ये 13, और यहाँ पे 14 डेज की मूविंग एवरेज ली जाती है। ये क्या है, ये मूविंग एवरेज है। यहाँ पे देखिए ये ओवरबॉट एरिया है, यहाँ पे देखेंगे ओवरबॉट एरिया, ये ओवरसोल्ड एरिया, ठीक है। अब होता क्या है कि जब भी प्राइस इसको ब्रेक करता है यहाँ पे, तो आप बाय करते हैं, 30 को क्रॉस करके ऊपर जाता है तो बाय करते हैं, और 70 को क्रॉस करके नीचे आता है तो अपनी पोजीशन क्या बनाते हैं आप, सेल में बनाते हैं। बट मैं आपको एक चीज दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि ये एनालिसिस बहुत बेसिक है। ये एनालिसिस ज़्यादातर आपको कंसोलिडेशन मार्केट में या फिर वन साइडेड मार्केट में भी आपको नुकसान दे सकती है। मैं जैसे कि यहाँ पे चार्ट लगाता हूँ, निफ्टी का चार्ट लगा देता हूँ आपके सामने, और निफ्टी के चार्ट पे ही हम समझेंगे। तो निफ्टी का चार्ट मैंने फटाफट से लगाया और चलो दोस्तों अब यहाँ पे हम समझते हैं। तो मैंने क्या करा, आवरली का चार्ट लगाया, थोड़ा सा चार्ट को मिनिमाइज कर दिया। तो मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज कर देता हूँ, क्योंकि ब्लू कलर इतना अच्छा तरीके से दिखता नहीं है। तो प्रॉपर्टीज पे गया मैं, इसकी प्रॉपर्टीज पे गया, प्रॉपर्टीज पे जाके मैं क्या करता हूँ, इसका कलर दोस्तों चेंज कर देता हूँ। इसका कलर मैं यहाँ पे व्हाइट कर देता हूँ, तो ये अब आपको क्लियरिटी के साथ दिखेगा। अब यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ, ये 70 की जो लाइन थी यानी कि ओवरबॉट एरिया था, यहाँ से ये क्या हुआ, नीचे की तरफ आया। आप देख रहे हैं नीचे की तरफ आया, तो ये तो नीचे की तरफ गया, बट प्राइस कहाँ गया, ऊपर की तरफ चला गया। तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर्ड हो सकता था। दूसरा केस यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे भी कुछ ऐसे ही देखने को मिला है कि ये देखो ऊपर से जाके नीचे की तरफ आ रहा है, इसका मतलब है कि प्राइस नीचे गिरेगा। और यहीं से मैं यहाँ पे वर्टिकली अगर चेक करूं तो प्राइस कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। आप इसको बिल्कुल ध्यान से समझिएगा दोस्तों, मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ। ये देखिए, ये लाइन ऊपर गई और इसने क्या करा, यहाँ से इसको क्रॉस कर दिया, यानी कि ब्रेक कर दिया। किसको, 70 की लाइन को। ओवरबॉट से ये ओवरसोल्ड की तरह जा रहा है। अब इसे वर्टिकल हम चेक करेंगे तो वर्टिकली प्राइस कहाँ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। अब ये तो नीचे जा रहा है बट प्राइस ऊपर जा रहा है, और ये एरिया और इस एरिया में क्या है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो यहाँ पे आपको मोटा वाला फटका लग सकता है। ये चीज़ें दोस्तों आपको सिखाई जा रही हैं। एनालिसिस ये नहीं है दोस्तों। अगर आपको Technical Analysis सीखना है तो आपको price action, psychology, demand supply, ये चीज़ें सीखनी पड़ती हैं। बट क्या होता है कि आरएसआई सिखाते हैं और आपको बोला जाता है कि मैं तो प्राइस एक्शन सिखा रहा हूँ। प्राइस एक्शन ये नहीं है। प्राइस एक्शन सीखने के लिए पहले आपको कैंडलस्टिक सीखना पड़ेगा, 20 तरीके की कैंडल्स को सीखना पड़ेगा, उसके लॉजिक सीखने पड़ेंगे, फिर उसके बाद चार्ट पैटर्न सीखना पड़ता है, उसके बाद आप इंडिकेटर पे आते हो और इंडिकेटर में भी आपको इस तरीके से काम नहीं करना है। इस तरीके से काम करेंगे ना दोस्तों अगर आप, तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो इंडिकेटर जो है वो काम करते हैं सिर्फ और सिर्फ वन साइडेड मार्केट में, यानी कि 10% ही वो काम करते हैं और 90% वो फेल होते हैं। और आपको ये बताया जाता है कि इंडिकेटर सीख लो और इंडिकेटर सीखोगे तो इतना इतना पैसा कमा लोगे। वही आपको स्टॉकिस्टिक, वही विलियम परसेंटेज आर, वही ये आरएसआई, वही उसी तरीके की मूविंग एवरेज सिखाते हैं आपको, और आप सोचते हैं आप एनालिस्ट बन गए। ऐसा नहीं है दोस्तों। तो आप थोड़ा सा अपना दिमाग लगाओ, वहाँ पैसे खर्च करने से बेटर ये है अगर आपके पास फालतू पैसे हैं तो पीएम रिलीफ फंड में आप डोनेट कर दो, ये फालतू की एनालिसिस मत सीखिए। क्योंकि दोस्तों मैं भी स्टॉक मार्केट में 12 साल से हूँ, मैं 9-10 साल से दोस्तों Technical Analysis पढ़ा रहा हूँ। जैसे आप ये ऊपर इमेजेस देख रहे हैं, इन इमेजेस में मेरी वर्कशॉप्स हैं जो मैं काफ़ी जगह जाके करता हूँ। इसके अलावा मैंने काफ़ी टाइम से कितने हज़ारों बच्चों को मैंने पढ़ाया है, इन पिक्चर्स में दोस्तों आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अब लोग क्या कर रहे हैं उनके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। दो-दो साल पहले आए हुए बच्चे, ठीक है, जो पहले कभी कोई क्लासेस वगैरह ली होगी उन्होंने, आज अपना यूट्यूब चैनल बना के आपको सिखा रहे हैं। बट सिखाना दोस्तों अच्छी बात है, बट सिखाने के लिए आप क्या सिखा रहे हैं, ये बेसिक चीज़ें सिखा रहे हैं हम। देखो एक चीज़ है, जब भी हम कभी स्कूल में जाते थे, हम भी जब स्टडी करते थे, तब हम देखते थे कि यार ये टीचर है, या फिर कोई डॉक्टर के पास जाते तो हम कहते थे यार ये एक्सपर्ट डॉक्टर है। एक्सपर्टीज़ कैसे होती है? एक्सपर्टीज़ आती है जब आपको काम करते करते टाइम हो चुका होता है, आपको 10 साल 15 साल आपने प्रैक्टिस की होती है, या फिर किसी प्रोफेसर से आप मिलते हैं तो उनका भी एक्सपीरियंस होता है। बट यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो चुका है कि कोई भी नया बच्चा आता है, वो बुक्स पढ़ लेता है, कहीं वर्कशॉप सेमिनार अटेंड करके अपना चैनल बनाया, थोड़े पैसे खर्च करे और उसके बाद दोस्तों वो बहुत बड़ा यूट्यूबर बन जाता है। तो इन लोगों से दोस्तों आप थोड़ा सा बच के रहे। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ तो दो दो साल पहले मार्केट में आए थे, यूट्यूब चैनल बनाया और आज वो आपको सिखा रहे हैं। और वो लोग क्या करते हैं, दो दो दिन के वो आपसे क्लासेस लेते हैं, दो दो दिन की क्लास लेते हैं, दो दो घंटे आपको देते हैं, पाँच दस हज़ार रुपये आपसे ले लेते हैं और दो दो घंटे पढ़ा के यानी कि चार घंटे में वो आपको टेक्निकल एनालिस्ट बना देते हैं। इन लोगों से दोस्तों सावधान रहे, क्योंकि आपका पैसा है, आप पैसा लगाएंगे मार्केट में आपको लॉस होगा और फिर आप स्टॉक मार्केट को या Technical Analysis को गाली देते हुए बाहर निकल जाएंगे। तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैं कई लोगों की मेरे पास कॉल्स आई थे, वो कह रहे थे जी मैंने इससे मैंने कोर्स कर लिया या मैंने इससे सीख लिया और जी मेरे को ये ये चीज़ें सिखाई गई हैं जो बिल्कुल बेसिक है। और, और इसके साथ साथ दोस्तों वो बात भी नहीं करते, वो उनका कोई कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं होता। कॉन्टैक्ट नंबर होता है वो व्हाट्सअप होता है कि व्हाट्सअप में आपसे चैट कर सकते हैं या फिर मेल करेंगे आप उन्हें और उनके रिप्लाई आने में चौबीस से अड़तालीस घंटे लग जाते हैं। तो वो मेंटोर के बीच में और स्टूडेंट के बीच में कम्युनिकेशन गैप भी खत्म हो चुका होता है और जो सिखाई हुई चीज़ें होती हैं वो बहुत बेसिक होती है और दो चार घंटे में दोस्तों कोई एनालिस्ट नहीं बनने वाला। तो इस चीज़ से सावधान रहिए। बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस तरीके की वीडियोस बना रहे हैं और सिखा क्या रहे हैं, कुछ नहीं सिखा रहे। वो क्या करते हैं, पुराना चार्ट आपको दिखा देते हैं, पुराने चार्ट पे कोई भी लाइन खींच देंगे, बता देंगे देखो जी यहाँ से स्टॉक ऊपर गया था, यहाँ से स्टॉक नीचे गया था, या कोई वी वैप लगा देंगे या फिर कोई स्टॉकिस्टिक लगा देंगे या फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाएंगे या फिर पीवट पॉइंट कैलकुलेटर लगा देंगे। क्योंकि कंटेंट बहुत है Technical Analysis में और इस तरीके के कंटेंट में दोस्तों आप हजारों वीडियो बना सकते हैं, ऐसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और ये चीज़ सिखाते हैं आपको, सोचते हैं अरे यार क्या बड़ा एनालिस्ट है, कुछ भी नहीं है दोस्तों, आप भी सीख सकते हैं और इतनी आसानी से सीख सकते हैं वो कि आपको समझ में भी आ जाएगी। एक चीज़ और है दोस्तों, Technical Analysis में या रियल लाइफ में जो चीज़ आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाए ना, जो आपको लगे बड़ा आसान है, उस चीज़ से हमेशा बच के रहो, क्योंकि आसान चीज़ें हमेशा बाद में नुकसान देती हैं। तो इस चीज़ का आपको ज़्यादातर ध्यान रखना है। तो आज की वीडियो का तात्पर्य है दोस्तों ये था कि इन लोगों से बच के रहे जो यूट्यूब के थ्रू अपना ज्ञान बेच रहे हैं और वो ज्ञान बिल्कुल व्यर्थ है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है Technical Analysis से रिलेटेड, तो मुझे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।